यूट्यूबर एलविश यादव था कुबूल नामा सामने आया है फूत्रों के मुताबिक पुलिस के सामने एलविश यादव ने अपने गुनाहों को कुबूल कर लिया है पार्टी में साप मंगवाने की बार, साप का जहर मंगवाने का आरोप एलविश ने पुलिस से एक एक डिटेल अप शेयर कर दी है सोशल मीडिया पर रोशनी बिखेरने वाले एलविश अब जेल की काली कोटरी में अपने अपराधों का अंजाम भुखतेंगे सेक्टर एक्षावन में होने वाली रेव पार्टी के बारे में क्या आपको जानकारी थी? हाँ, जानकारी थी, ऐसी पार्टी अक्सर होती रहती है पार्टी में साप क्यों मंगवाय गए थे? सापों को भेजवाने में आपका नाम भी सामने आया है रेव पार्टियों में सांपों को भी लाया जाता है पार्टी के लिए सांपों का इंतिजाम आपने किया था राहुल ने मुझे बोला था मैंने सिर्फ उसको सपेरों से कनेक्ट कर पा दिया था सांपों के अलावा जो 20 ml सांप का जहर मिला है उसका क्या करते हैं पार्टी में स्नेक वेमन का कुछ लोग पार्टी के दोरान रशे के दोर पर इस्तेमाल करते हैं सूत्रों के मताविक यूट्यूबर, इंफ्लूएंसर और बिग बॉस OTT2 के विजेता एलविश यादों ने पूश्टाच में आरोब कबूल कर लिया है पार्टी में सांप मंगवाने की बात मान ली है सांप का जहर मंगवाने का आरोब भी कबूल कर लिया है और ये भी कबूल कर लिया है कि अन्ने आरोपियों से ये रेव पार्टी में मिल चुका था उनके जिन्दगी के कुछ साल तो सलाखों के बीचे ही कटने वाले हैं। बैंके फॉल में सांपों का जहर मोहिया कराया था। फॉरंसिक टीम ने भी इसकी पुष्टी की थी। गिरफतारी के बाद कोट ने एलविश यादो को 14 दिनों की नियाई खेरासत में भेज दिया है। लेकिन सवाल है अब आके क्या होगा। नोयडा पुलिस ने एलविश यादो के खिलाफ NDPS Act की धारा 29 के तहट भी केस दर्च किया है। इस कानून के तहट तब कार्रिवाई की जाती है जब कोई ड्रक्स से जोड़ी साजिश में शामिल हो। या मामला ड्रक्स की खरीद फरोक्त से जुड़ा हो इस कानून के तहट दोशी पाये जाने पर कम से कम 6 महीने और ज्यादा से ज्यादा 20 साल की सजा हो सकती है पोलिस ने 3 नवंबर 2023 को आरोपियों के कब्से से 5 कोब्रा समेत 9 सापों को बचाया था जात से पता चला कि सभी 9 सापों में वेनम ग्लैंड्स यानी जहर की ग्रंथी गायब थी जिसमें जहर होता है पोलिस ने उनके पास से 20 एमल साप का जहर भी बरामत किया था लेकिन एलविश ने आरोपों को खारिच करते हुए निरा था, फर्जी और एक फिस्दी भी सच नहीं करार दिया था अब एलविश ने अपना गुना कबूल कर लिया है मेंका गांधी की संस्था People for Animals यानी PFA ने साप के जहर वाली रेव पार्टी का बरदाफाश किया था और तभी से नोईडा पोलिस की नजर एलविश यादो पर थी सबाल, बंग, गाड़ी, फैशन से लगधक लाइफ के बावजूद एलविश जहर का सौधागर कैसे बन गए इसका जवाब सिर्फ एलविश यादो की क्राइम कोंडली खंगालने से नहीं मिलेगी बलकि रेव पार्टियों में नश्य के बढ़ती कारोबार की इंसाइड रिपोर्ट में मिलेगी कोकेन हेरोईन के अलावा अब देश में धरलने से रेव पार्टीस की आड़ में प्रतिवंदिस सापों के जहर का इस्तमाल किया जा रहा है यही बज़े है कि नार्कोडिस कंट्रोल ब्यूरो के अलावा राज पुलिस भी अब प्रतिवंदिस सापों की खरीत फुरुक और इस्ते जुड़े कारोबार करने बालों पर पहनी नजर बनाई हुए है और एलविश यादो के मामले के बाद अब सुरक्चा एजंसियां और ज़्यादा चोकन नी हो गई है यह पहली बार नहीं हुआ है साप और सापों का जहर पुलिस ने पकड़ा है साप का जहर इतना महंगा है कि इसके कारोबार में अक्सर हाई प्रोफाइल लोग ही शामिल मिलते हैं आपको आगे बताएंगे कि अलविश यादो की सोशल मीडिया की चमक चांदनी का अब ग्या होगा लेकिन उसके पहले साप के जहर का खेल समझ लीजे जो रेव पार्टी में शान की चीज समझी जाती है अलविश यादो की गिरफतारी के बाद स्नेक बाइड ड्रग एडिक्शन की खूब चर्चा हो रही है लेकिन ये बात आम लोगों को समझ में नहीं आ रही है कि जहरीले सापों के विश से कोई कैसे नशा कर सकता है क्या वो नशा करने के बाद जीवित रह सकता है इंटरनेट पर इसे लेकर कई रिपोर्ट मौझूद है जिसके मुतावित नशा करने वाले दो-तीन तरीके से जहरीले सापों का विश लेते हैं इसमें एक्सपोर्ट सफेरे या विशेशग्यों की मदद ली जाती है कुछ मामलों में नशा करने वाले अपनी जीव पर सापों से धंश करवाते हैं इस प्रक्रिया में बेहत कम मात्रा में विश का जीव से स्पर्श भर होता है कई बार नशा करने वाले इंजेक्शन के जरिये विश लेते हैं कई अपनी उंग्लियों में भी साप से कटवाते हैं। ये विश सीधे इनसान के मस्तिश्क पर चोड़ करता है। और उसे एक अलोकिक दुनिया में पहुचा देता है। लेकिन इस जानकारी से जादा ये जानना जरूरी है कि ये बेहत खदरनाक और गहर कानोनी है। इसमें पलक छपकते ही नशा करने वालों की मौत हो सकती है। लेकिन नशे के खारोबार पर इसका असर नहीं होता। हजारों रुपए खर्च कर साप और उसके जहर को रेव पार्टियों में परूसा जाता है। सापों के साथ खेल का एलविश यादो के कई वीडियो वारल है। एलविश और उसके गैंग के पास जो कोब्रा बरामत किया गया है। उसके जहर की कीमत सुनकर आप चौक जाएंगे। पैसे खर्च किये गए होंगे। लेकिन यहां ये बात भी ध्यान में रखने वाली है कि जो 20 एमल जहर पोलिस ने बरामत किया है। वो एलविश यादो के पास से नहीं बलकि उसके सहयोगी के पास से जब्त किया गया है। पोलिस इस सुवक्त सारे लिंक को जोड रही है। लेकिन इस बीच ये भी समझना जरूरी है कि इसके पीछे कुछ और भी बड़ा खेल तो नहीं है। बिग बॉस फेम और यूटूबर एलविश यादो लगातार भिवादों में घिरते नजर आ रहे हैं। पहले सापों से जहर से जुड़ा मामला और उसके बाद एक अन यूटूबर के साथ मारपीट का वीडियो वाइरल होना। इसके क्या माइने निकाले जाएं कि क्या एलविश यादो पबलिसिटी स्टंड ले रहे हैं या इस तरह की घटनाओ को अंजाम दे कर वो अपने फॉलवर्स बड़ा न चाते हैं। दूसरे यूटूबर के खिलाफ वीडियो बनाना या धमकी देना जैसा की कहा जा रहा कि जिस संस्था यानि पिएफए ने एलविश के जहर खुरानी गिरोह का परदाफाश किया उससे भी एलविश ने धमकी दी हैं जिसका केस अलग बन सकता है। अलविश यादो व्लोक्स के नाम से दूसरे यूट्यूब चैनल पर 75 दश्मलो एक लाख सब्सक्राइबर हैं। इस्टाक्राम पर अलविश यादो के एक करोड़ साथ लाख फॉल्वर्स हैं। अलविश सेलब्स की गोस्टिंग वीडियो बनाकर सबसे जादा फेमस हुए थे। व्लोकिंग के आलाबा अलविश यादो कपड़ों के ब्रैंड सिस्टम प्लोधिंग के मालिक है। अलविश यादो लगजरी लाइफ जीते हैं, बड़ी बड़ी पार्टियों में आना जाना हैं। लेकिन नशे के खेल में अलविश इस तरह और इतनी गहराई से शामिल हैं। ये जानकर अलविश के फॉल्वर्स बहुत दुखी हैं। झाले में आना में, झाले में यादो बड़ी के गहराई से शामिल हैं। झाले में जाना जामिल हैं, दूजर। रविश भयाईकि लो खेंझर, यानिए ये यादो की हैं। वरे ले एके रहिए म Completely series the review